जैसे जैसे moon knights के एपिसोड आ रहे हैं, इस सीरीज़ की हाइप और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। marvel सच में अपने फैंस की सुनता है एंड अपने फ़ैन बेस को बहुत ही अच्छे से ट्रीट करना जानता है। तो हाँ मैंने तो देख लिया है moon knight का सेकंड एपिसोड एंड मैं देने जा रहा हूँ इसका रिव्यू। तो बिना देरी किए वीडियो को शुरू करने से पहले शनि बाबा के प्रकोप से बचते हुए हेलो एवरीवन, मेरा नाम है जॉदीप राजकुमार, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। तो moon knight के सेकंड एपिसोड की स्टार्टिंग होती है स्टीवन से, जो म्यूजियम में वापस जाता है ताकि वो इन्वेस्टिगेट कर सके कि पिछली रात को क्या हुआ था। लेकिन वहाँ सीसीटीवी में भी उसे वहाँ पे कुछ नहीं मिलता है। बट then वो उस चाबी को इन्वेस्टिगेट करने के लिए जाता है जो उसे अपने अपार्टमेंट में मिली थी। देन वहाँ जाके उसे अपने दूसरे पर्सनालिटी के बारे में पता चलता है एंड वो घबरा कर वहाँ से भाग जाता है। पर जब वो अपने अपार्टमेंट में होता है तो वही सेम मिस्टीरियस आदमी अपने लोगों को भिजवा के स्टीवन को किडनैप करा के अपने अड्डे पे ले आता है, जहाँ उसे कुछ ऐसे राज पता चलते हैं जिससे उसके होश ही उड़ जाते हैं। तो आखिर ये लैला कौन है? ये अनजान आदमी क्यों स्टीवन के पीछे पड़ा है? और ये मार्क स्पेक्टर कौन है? और इन सबका कौनशु देवता से क्या लेना देना? वेल, जानने के लिए आपको moon knight का सेकंड एपिसोड देखना होगा only on Disney plus Hotstar. Moon Knight के जैसे जैसे हर वीक न्यू एपिसोड्स आ रहे हैं ना, कसम से ये सीरीज अपने बार को और भी ज्यादा हायर सेट कर रहा है। moon knight के क्रिएटर्स की तारीफ करनी पड़ेगी, उन्हें अपने ऑडियंस को अच्छे से एंगेज करना आता है। moon knight के सेकंड एपिसोड के एंडिंग के रिवील से मार्वल्स ने अपने फैंस का दिल जीत लिया है। moon knight के पहले ही दो एपिसोड में जिस तरीके से इजिप्शियन गॉड्स के माइथोलॉजी को एक्सप्लोर किया है, स्पेशली वो जो एंडिंग दी गई है, ओ हो हो हो, कसम से बोल रहा हूँ, मेरे तो होश ही उड़ा दिए। कसम से मैं तो एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहा था कि ये सीरीज इतना ज़्यादा फास्ट पेस पे चलेगी। moon knight के पहले ही दो एपिसोड में इसके ट्रेलर के ऑलमोस्ट सारे सीन्स को दिखाए गए हैं, तो अब मैं इस बात के लिए एक्साइटेड हूँ कि बाकी बचे चार एपिसोड्स में और ये क्या दिखा सकते हैं, बिकॉज इतना तो तय है कि हमें और भी ज़्यादा बड़े-बड़े सरप्राइजेस देखने को मिल सकते हैं। Let's keep our finger crossed. Moon Knight के सीरीज को आप देख सकते हैं only on Disney plus Hotstar. तो अगर आपने moon knight का सेकंड एपिसोड देख लिया है तो बिना स्पॉइल किए comment सेक्शन में जरूर बताएं कि एपिसोड आपको कैसा लगा एंड मैं पर्सनली आपके कमेंट्स का रिप्लाई दूंगा। With that being said, thank you for watching this video. अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करें, ज़्यादा ही पसंद आया तो शेयर करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हमारे चैनल के पेजेस को जाके फेसबुक, Instagram एंड Twitter पे भी आप जाके फॉलो कर सकते हैं। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। Till then keep watching, shani baba se bache.